साथियों, गुर्देव टेगोर के लिए विश्व भारती सिर्फ ज्ञान देने वाली ज्ञान परोशने वाली एक संस्था मात्र नहीं थी। ये एक प्रयास है भारतीय संस्कृति के सिर्फस्त लक्ष तक पहुचने का, जिसे हम कहते हैं स्वयम को प्राप्त कर जाएं। जब आप अपने केंपस में बुद्भार को उपासना के लिए जुड़ते हैं, तो स्वयम से ही साक्षातकार करते हैं। जब आप गुरुदेव द्वारा सुरू किये समारों में जुड़ते हैं, तो स्वयम से ही साक्षातकार करने का एक अउसर प्राप्त होता है। जब गुरुदेव कहते हैं, आलो अमार, आलो ओगो, आलो भुबन भारा, तो ये उस प्रकास के लिए ही आबान है, जो हमारी चेतना को जागुरत करती है। गुरुदेव टेगोर मानते थे, विवीतताएं रहेगी, विचारधाराएं रहेगी, इन सब के साथ ही हमें खुद को भी तलाशना होगा। वो बंगाल के लिए कहते थे, बांगलार माटी, बांगलार जौल, बांगलार बायू, बांगलार फोल, पुन्य होग, पुन्य होग, पुन्य होग, हे भगबान। लेकिन साथ ही वो भारत की विविततागी भी उतना ही गवरवगान बड़े भाव से करते थे, वो कहते थे, हे मोर चित्तो पुन्यो, हे मोर चित्तो पुन्यो, तिर्थे जागोरे धीरे, इभारो तेर महा मनोबेर, सागरो तिरे हेथाए दाराए दबाहू बाराए नमो नरोदे बोतारे और ये गुरुदेव का ही विशाल विजन था कि सांती निकंतन के खुल्ले आसमान के नीचे वो विश्व मानव को देखते थे एशो कर्मी एशो घ्यानी एशो जनकल्यानी एशो तपस राजो है एशो है दिशक्ती संपद मुक्ता बंधो शोमाज है हे स्रमिक सात्यों हे जानकार सात्यों हे समाज सेवियों हे संतों समाज के सभी जागरुख सात्यों आईए समाज की मुक्ती के लिए मिलकर के प्रयास करें आपके केंपस में ज्यान प्राप्ति के लिए एक पल भी बिताने वाले का ये सभाग्य है कि उसे गुरुदेव का ये वीजन मिलता है